variables in C program तो आज हमने क्या what is variable and how to declare and initialize variables in C program यह पढ़ने वाले हैं तो चले हम variable की definition देख लेते हैं variable is the name of memory location we store some data variable memory location का नाम होता है अगर हमें किसी चीज को store करने पड़ती है उसके लिए जगह की ज़रुत पड़ती है अगर वो चीज किसी जगह पर store कर दे और उस जगह को हमने नाम दे दिया तो उस नाम को हम क्या कहेंगे variable तो यहाँ पर देखिए हमारा computer memory और इस computer memory है छोटे छोटे block से blocks भी कह सकते हैं और container भी अगर इस container और block में हमने कोई data store कर दिया और इस block को अगर हमने नाम दे दिया तो इस नाम को क्या कहेंगे हम variable O.K . टो चलिया मैं यहाँ पर ईजवो स्टुडी ओपन कर लेता हूं और आपको नहीं क्या variable कैसे dской करते हैं यह शोग कर देता हूं तो मैं यहाँ पर एक्स्टूर कर लेता हूं file explore कर लेता हूँ और मैं यहाँ पर file create करता हूँ file name देता हूँ that is taste.c ओके और save कर लेता हूँ यहाँ पर जो हमारा file explore वहा है उसको minimize कर लेता हूँ और मैं यहाँ पर करता हूँ code that is hash include और stdio.h then क्या कर लेता हूँ int main यहाँ पर हम क्या कर लेंगे calibrations open and close और यहाँ पर कर लेता हूँ int increase तो हूँ पर jinos int earth है ना इसे हम क्या कहेंगे declaring variable इस तुरे से हम ने क्या कर सकते ए variable को declare कर सकते हैं तो इस मैं से यह und क्या होता है और यह क्या होत यह दोस्तों, int is a data type, ओके, और a क्या है, that is a variable name, मतलब क्या, जहां पर हमने data store किया है, और उस memory को जो नाम दिया है, उसे हम क्या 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 है, वेरियेबल, ओके, तो यह तो हमारा हो गया variable declaration, तो अब हम क्या करेंगे, variable initialize कैसे करते है, तो variable initialize कैसे करते है, a equal to 25, तो इस तरह से हमने क्या variable को क्या कर सकते है, initialize कर सकते है, तो चलिए मैं क्या करता हूँ, इस variable को क्या कर सकता हूँ, screen पर print करता हूँ, तो यहां पर देखे हम print कैसे करते हैं, printf, ok, function use करते है, then double code, यहां पर हम करेंगे %d, ok, और यहां पर हम करेंगे that is a comma and then, हमने जो variable है यहाँ पर ले लेंगे यहाँ पर सेमिकॉलन यहाँ पर सेंट डी क्या होता है दरसो फार्मेट स्पेशिपार होता है यह हम बाद में देखेंगे रिटर्न स्टेट में उस करेंगे रिटर्न 0 और यह हो गया हमारा टो चलिये मैं यह program आपको रंकर दिखेंगता हो तो मैं बेट regret करता हूं नियो तर्मिनर्ट यहाँ हमें क्या करना पड़ेगा जी सी टेस्ट डॉट सी ऑके बीच्ठ कただ कर सके हिए यह ब क्या कर सकते हैं JE वाराइबं करता है, था परुक़ यहां भी साथ है, यहां पर हम ने पूंह कर的話, गयों करने किद मतल्स है, तो यह प्रोगाम में मैं इसको save कर लेता हूं और करता हूं तो मैं आपर terminal open कर लेता हूं new terminal तो प्रोग्राम को compile कर लेते हैं gcc test dot c okay run कैसे करते हैं dot back slash a dot exe okay यहांपर देखिया हमें outputs still 25 मिला मतलब क्या हमने के variable को single line में declare and initialize कर सकते हैं तो ओहर देखिये we can change the value of variable हमने के variable की value change कर सकते हैं तो चलिए हम कैसे value change करते हैं देखते हैं मतलब जो हमारा variable है उसमें value कौन से है that is 25 अगर हम यहां पर यह equal to 11 तो यहां पर देखे हैं हमारा computer memory है तो यह जो memory में है हमारी value क्या है that is 25 जो firstly initialize किया है और इस memory को नाम क्या दिया है that is a और यह क्या है variable अगर हमने यहां पर statement कर लिए a equal to 11 तो हमारे value change हो जाएगी तो यह मतलब जो पूरानी जो value है उसको write करके हमारा क्या गया 11 तो हमारे a में क्या होगा भी 11 तो मैं देखे हैं यह program आपको रण करके दिखाता हूं terminal new terminal और मैं यहां पर क्या कर लेता हूं command प्रेड करता हूं for compilation gcc test.c ओके तो यह program successfully compile हो गया then मैं इस program को run कर लेता हूं dot backslash a dot exe और देखें यहां पर output क्या मिल गया 11 मतलब क्या हमने क्या यह जो variable की value है हम कभी भी change कर सकते हैं ओके we can also reuse it multiple times हम variable को any number of times नहीं के program में use कर सकते हैं तो इस तरह से हमने क्या variable क्या होता है और variable कैसे declare करते हैं और नहीं क्या initialize कैसे करते हैं और नहीं क्या variable declarations initialization together कैसे होता है तो इस video में हमने देखा और thank you so much